हलो बच्चो स्वालत है आपका chemistry classes में और जैसा कि आप जानते हूं कि online class आपकी स्टार्ट हुई है कल से और इसमें पहला चिप्टर है वह हमने क्लास 12 का chemistry का सॉलिड स्टेट स्टार्ट कर आया था तो इसमें अब था क्रिस्टलियट होसों का वर्गी करन देखिए यह जो वर्गी करन किया गया है यह इसके आगहर पर किया गया है कि किस प्रकार के बल उनके कणों के बीच लगते हैं किस ट्रॉंग फोर्स लगती है और वीग फोर्स बेस नहीं तो बहुत ही कमजूर बलों दोरा जूड़े रहते हैं और कुछ बहुती प्रवल मंदों द्वारा जुड़े रहते हैं उसी के आधार पर उसे दुनभी होते हैं एक तरीका और है इनको क्लासिफाई करने का कि वो जो अभी अभी कण हैं वो क्या है अरू है या परमाणू है या आयन है किससे बना हुआ जैसे अरू से बनने वाले क कहते हैं आर्विक थोस तो कुल मिलाके ये चार प्रकार के हैं आर्विक थोस ये अर्मों से मिलकर बने होते हैं आयनेक थोस ये आयन से मिलकर बने होते हैं धात्विक थोस ये परमाणूं से मिलकर बने होते हैं और सही सही हो जाक या नेटवर्क थोस ये ये आपके ये भी परमानु उसे मिलकर बने होते हैं लेकिन इसमें परवल बंद होते हैं तो बच्चों यहां पर घर जो आज़ लेग ठोस है औरमु से बना होता हैं ये कुल में लाके तीम प्रकार के हैं द्रॉपीय आर्विक्टोस नोन पोलर मॉलिकुलर सॉलेड बोलते हैं द्रूभी आर्विक्टोस और एक है हाइडोजन आम अद्र आर्विक्टोस तो हम इन्हीं को स्टेडी करेंगे अभी इनको रफ्पिय देते हैं तो यह आप यह किससे बने होते हैं पोलीक्वलर तो यह मॉलीक्उल से बने होते हैं यह कि मॉलीक्वल से बने होते हैं अब जो मॉलीक्वल हैं अडू हैं वो कितनी प्रकार कि हो सकते हैं, अधरुबिय भी हो सकते हैं, अधरुबिय आप जानते हो, यह भूलते हैं, नोन-Polar Molecular Solids, अधरुबिय यह होते हैं Polar Molecular Solids और यह हैं Hydrogen Bonded Molecular Solids, ठीक, तो पहला वाला हम इस समय इस्टडी करेंगे कि क्या है, अदूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू और यहां तो प्लास माईनस चार्ज आएगा इसलिए यह कैसा है इस नहीं बनेंगे इसलिए के इसको बोलेंगे हम अधरूबिया तो इसमें है जो हाइडरोजन गैस है इसको फोस रूप में लिया गया है तो यह देखिए यह फोस है क्यों कि इसका जो अनूँ है इसको इन दोनों के बीच दोनों की जो पावर है किंचने की वो समान है तो क्या इस पर प्लस माइनस चार जाएगा नहीं तो इलेक्टोन बीच में रहेंगे तो यह इसलिए प्लस माइनस अगर इस टाइप से इस पर प्लस या माइनस आ जाता तो यह दुरूबिया हो जाता तीसरा हो गया चौता हो गया यह इस तायप से जोड़ी रहते हैं लेकिन क्योंके कोई फॉर्स नहीं है कोई पॉए्वरफुल फॉर्स नहीं है इmber उति इसलिए यह जो होते हैं यह अद्रुविय कोतर होते हैं इनको आजने से आप तोड़ सकते हैं तो यहाँ ापर इन कीजक्त हैं अध्रुभिएक एक तो सब्सक्राइन होते हैं ला discuss हैं हिए दूसरा कि यह क्योंकर आएई नहीं होते हैं ठोटते नहें है अर्वोंच होगा नहीं चर्ण के के यह नोन कंडुक्टर होते हैं नोन कंडुक्टर को तो समझतसा चालक में यह अचालक होते हैं अचालक होते हैं इनमें जो बल पाए जाता है कणों के बीच वो या तो पाए जाएगा कमजोर होता है तो वीक डिसपर्सन डिवी डिसपर्सन पोर्स या इसको हम लंदन फोर्स भी कहते हैं पोर्स से अनु बंधे होते हैं बंधे होते हैं और इन बलों को हम एक नाम और दे सकते हैं वांडर्वाल बल वांडर्वाल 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 वल तो यह आपके इसमें होगे इसके लावा यह आप अद्रूबिय जो उधारण है इसके और आप उधारण लिख सकते हैं इसके उधारण हैं जैसे ह2 है ठोस में ही लेंगे इसके लावा आप इसको आई टू है यह रूम टेंपरिचर पर भी ठोस होता है ठीक तो यह अद्रूबिय आद्रूबिय इसके लावा इनके जो गलनांक है गलनांक इसे मेल्टिंग कॉइंट बोलते हैं और कॉत्रांग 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 इसे बॉइलिंग पॉइंट बोलते हैं बॉइलिंग पॉइंट यह निम्न होते हैं निम्न का मतलब हो गया बहुत कम निम्न होते हैं यानि थोड़ा सा हीर देने पर भी यह द्रव वस्थाम है या गया सबस्ता में चले जाते हैं उस्तों रूम टेमपरेचर पर भी टमरें के ताप पर भी यह गैस होते हैं क्योंकि इन में आपस में बहुत कम्यूरबल होती है क्लियर तो यह आपका अद्रूबी आडविक ठोस हो गया तो दूसरा प्रकार है दूसरा प्रकार है इसका द्रूबी है तो बच्चों देखिए द्रूबी है आप खुछ जानते हो द्रूबी है आडविक ठोस उसे हम पोलर मॉलीकुलर सॉलिड्स कहते हैं तेकि आपको साथ की साथ हम इंगलिश में इसको बता रहे हैं कि द्रूबी आपको पोलर कहा जाए इसमें जैसे कि नाम से बताएं कि पोल्स बंते हैं जैसे एक सील अगर मैं हाइट्रो क्लोरिक हाइड्रोजन क्लोराइड पोस की बात करता हूं तो देखें दोनों की विद्यूद्राइट्मक अलग है इसकी पावर ज्यादा है खीचने की तो इसकी तरफ इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे यानि एट सी एल इस पर नेगेटिव इस पर आंसिक धनात्म आवेश आ रहा है तो यह अनुद्रोजन कहा जाएगा इसको कहेंगे हम पोलर इसके बीच यह तो इसको कहेंगे हम यह दृद्रोग हो गया यह दृद्रोग हो गया या डाइपोल नाइफूल टेएह दोपोल यह होगे दोपो यह व दायपोल फूर्स जोगे तरहेँ पहलेवाले से इससमेंन तोकॉर्स पाई जा रही था उनसे यह पहले यह क्यों आ है ये क्सट्रागो गया प्रबलभ आलीए इस ते देन लंदन फूर्स आज यह आगया है उस्से ज्यादा इसलिए मेर्टिंग कॉंट कॉंट होंगे तो इसलिए इसके जो करेक्ट्रिस्टिक्स हैं कि यह यह एसके मुआबले थोड़ा सा कटोर होते लेकि ये भी होते हैं मुलायम होते हैं ये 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 भी क्योंकर आइन्स नहीं बन पाते हैं में आइन नहीं होते अलग अलग तूड़ जाए वो जुड़े रहते हैं यह यह भी क्या होते हैं इलेक्ट्रिसटी के कि उचालक या उसे अचालक भी कह सकते हैं यानि इसमें नहीं होगा कि इसके लावा मेल्टिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट और बॉलिंग पॉइंट बॉलिंग पॉइंट अध्रू भी यह फोसों से अधिक होते हैं अधिक होते हैं समझ में आगे बच्चो और अध्रूबिय अनुमों से मिलकर बने होते हैं यह तो आपको इसका पता है ही और उधारन देखिए इसके उधारन है इसके जैसे HCL है यह SO2 है इसके तरफ नेगटिव नेगटिव और इस पर यह पॉजिटिव तो यह भी धुरूबिय है इसके उधारन हो सकते हैं और उसमें जो पाई याति है वो कौन सी होती है डाइपोल डाइपोल फूर्स डाइपोल डाइपोल फूर्स इसमें तमझ में आगे बच्चो इसके बाद जो तीसरा है हमारा वह है हाइड्रोजन आवंधन हाइड्रोजन बॉंडड देखिए इसमें यह तभी अरुमों से मिलकर बने हैं इसलिए आएं नहीं होते हैं इस लिए जो पुजल istiyorum है कि हाइड्रोजन आवंधन है कि है अगक फूर्स को से इसको हम stupid मोलेकिलर मौली कि प्रॉण सोलेड्स कह सकते हैं है कि तो हाइडोजन अबन्च बॉन्डटीड इसमें देखिए तीन बहुते हैं फ्लॉरिन और नाय डिटोजन इसको फॉन गोलते हैं फ्लॉरिन ऑक्सीजण नाय डिजन तो इसमें देखो अगर यह तीनों मैं से कोई शावित अगर तर रॉटरम से जड़ा वगा जैसे वह इस टाइप से जुड़ जाता है तो इनकी जो पावर होती है यह जादा होती है और इलिमेंटों से इसको डाइपोल डाइपोल न कहके इसको एक नया नाम दिया गया वह है हाइड्रोजन गोंड तो तीरों में ऑक्सीजन नाइट्रोजन अमोनिया में कि इस टाइब से यह dt बोन्डेंग होती है यह स्ट्रोंगर होती है दुरुवी अवाले से जो याद रखना कि यह तीन अगर है तो वह रखन बनाएंगे इसके अलाबार इन जो गुण है कि यह जनरली क्या होते हैं यह कफोर होते हैं क्या होते हैं इन के मुकाबले हने और ये लेक्टिसटी के क्या होते हैं भूलो कि अचालक होते हैं अचालक उचालक और यह मैल्टिंग पॉइंट और बॉलिंग पॉइंट क्या होते हैं इनके दोनों से उपर वालों से क्या होते हैं अप एक चालक अच्छा क्रत कर तो उच्छ होते हैं और जैसे अगठोर का मैंने पताया था कि आइस बर्फ के होती है भर्फ में हैडरॉजन को से जाती है वह वाटर से बनी होती है चिक इसमें hydrogen bonding होगा और जो फोर्स है आप जानते हो फोर्स कौन सी है इनमें आपस में वो है hydrogen फोर्स होती है एक्जाम्पिल आपको हमने बताई दिये ठोस अमोनिया है ठोस है ठोस है या ठोस वाटर है तो यह आप अधरुबी आर्विक ठोस को बच्चों आप तयार कीजिए और आशा करते हैं आपकी समझ में आया होगा और इस वीडियो को अच्छे तरीके से देखियो लाइकी